श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग विश्वास नहीं मानेंगे कि इस कार्तिक के महीने में सोमवार की अष्टमी आ रही है। ये बात सुनकर आप लोगों को भी एक सरप्राइज़ जैसा मिल सकता है, क्योंकि इस कार्तिक के महीने में ऐसा दिन आ रहा है जिस दिन का बहुत सारे लोग बहुत बेसब्री से इंतज़ार करते हैं, क्योंकि साल में कुछ ही ऐसे दिन होते हैं जिस दिन पर सोमवार की अष्टमी पड़ती है, जो कि दोस्तों इस बार 20 नवंबर 2023 को पड़ने वाली है। 20 नवंबर को सोमवार का दिन है और यहाँ पर सोमवार के साथ में अष्टमी तिथि भी है, जिसे गोपाष्टमी के नाम से आप लोग देख सकते हैं। आप अपने कैलेंडर में जाके साफ-साफ देख सकते हैं उस दिन गोपाष्टमी लिखा हुआ है, ठीक है। तो मतलब क्या है इसका, गोपाष्टमी है और सोमवार का दिन है, तो इस दिन है 20 नवंबर को सोमवार की अष्टमी, और सोमवार की अष्टमी है तो सोमवार की अष्टमी के कुछ ऐसे उपाय हैं जिन्हें अगर आप लोग इस दिन करते हैं तो आपकी जो भी मनोकामनाएं होती हैं वो पूर्ण ज़रूर होती हैं। उसका सबसे बड़ा कारण क्या है? उसका सबसे बड़ा कारण ये है कि इस, ये जो दिन होता है सोमवार की अष्टमी का या गोपाष्टमी का, ये जो है शंकर जी और पार्वती जी के मिलन का दिन होता है। और अगर ये दिन मिलन का होता है तो इसका सीधा सा मतलब ये है कि अगर हम भी भगवान शंकर और माता पार्वती जी के मिलन को कराएंगे तो निश्चित ही भगवान शिव और माता पार्वती जी का आशीर्वाद हमारे घर परिवार पर ज़रूर होगा और वो हमारी मनोकामनाएं भी पूर्ण करेंगी। तो आज की इस वीडियो में हम आपको 31 चावल के दाने, 31 हरे मूंग के दाने और 31 बेलपत्र वाला उपाय अच्छे से समझाने वाले हैं, ठीक है। हर वीडियो में हम आपको एक या दो ही उपाय बताएंगे, क्योंकि अगर एक वीडियो में कम से कम मतलब चार या पांच उपाय बता दें तो काफ़ी ज़्यादा लोग कंफ्यूज हो जाते हैं और वो कोई भी उपाय सही से नहीं कर पाते हैं। इसीलिए इस वीडियो में मात्र हम आपको 31 चावल, 31 बेलपत्र और 31 हरे मूंग के ही दाने वाले जो उपाय हैं वो ही बताएंगे। इसीलिए आप इस उपाय को अच्छे से सुने। इस वीडियो को देखने के बाद आपको किसी और वीडियो को देखने की ज़रूरत ही नहीं है इस उपाय को करने के लिए, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बहुत अच्छे तरीके से ये वाला उपाय समझा देंगे। सबसे पहली बात, ये वाला जो उपाय हम आपको बताने वाले हैं ये सिर्फ और सिर्फ सोमवार की अष्टमी के दिन किया जाना है। इसके अलावा और किसी अष्टमी को नहीं किया जाना है, किसी सोमवार को नहीं किया जाना है। जब सोमवार की अष्टमी पड़े जब आपको करना है, और इस बार 20 नवंबर 2023 को ही सोमवार की अष्टमी यहाँ पर पड़ने वाली है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़, इस उपाय को आपको प्रातःकाल सुबह सुबह करना है। सुन लिया आप लोगों ने, सुबह सुबह कहने का मतलब है 10 से 12 बजे तक भी करोगे तो भी चलेगा, पर जितना जल्दी हो सके सुबह सुबह आप लोग इस उपाय को करने की कोशिश करना, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ हमें ये जानना होगा कि इस उपाय में हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता यहाँ पर पड़ने वाली है, ठीक है। तो देखो, हमने आपको पहले ही बता दिया है कि बेलपत्र, हरी मूंग और यहाँ पर जो हमारे चावल के दाने हैं वो इसमें उपयोग होने वाले हैं, पर कितने कितने लेना है वो भी हम आपको बताते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको 31 चावल के दाने लेना है। अब यहाँ पर मैं आपको एक बात बता दूं कि थर्टी वन जो चावल के दाने ले रहे हो या इकतीस जो चावल के दाने आप लोग ले रहे हो ना, ये आपको अपने घर की रसोई घर से ही लेना है। पर ध्यान इस बात का देना है कि जो इकतीस चावल के दाने आप लोग ले रहे हो ना, इन इकतीस चावल के दानों को गिन लेना है। गिनने के बाद छांट लेना है कि इन इकतीस चावल के दानों में कोई भी दाना टूटा हुआ ना हो। टूटा हुआ है तो उसको हटाकर एक बिल्कुल अच्छा साबुत दाना जो है यहाँ पर निकाल लो चावल का, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि इकतीस के इकतीस चावल के दाने बिल्कुल साफ़ होने चाहिए, बिल्कुल लंबे लंबे होने चाहिए, टूटे हुए नहीं होने चाहिए, एक भी नहीं होना चाहिए टूटा हुआ, इस बात का ध्यान रखना है। लेने इकतीस ही चावल के दाने हैं, ना कम लेना है ना ज़्यादा लेना है। दूसरी चीज़ आती है दोस्तों यहाँ पर हरा मूंग, ठीक है। अब हरा मूंग कैसा लेना है वो भी हम आपको बता देते हैं। देखिए, हरा मूंग वो वाला नहीं लेना है जो दाल वाला होता है, मतलब जो आपके घर में दाल कटी कटी वाली रखी हुई होती है ना, बहुत से लोग क्या करेंगे वो वाला हरा मूंग ले लेंगे। नहीं, हरा मूंग वो लेना है जो कि कटा ना हो, पूरा बिल्कुल सैगा का सैगा हो, गोल टाइप का हो, वो वाला आपको हरा मूंग लेना है। कितना लेना है? इकतीस दाने लेना है, है ना। अब इकतीस थर्टी वन दाने कैसे लेना है, बढ़िया गिन लेना। इसमें आपको टूटने वगैरह की कोई दिक्कत है ही नहीं। आपको गोल वगैरह गोल ही गोल दाने लेना है, वो भी हरे मूंग के। कितने लेने हैं? इकतीस दाने। तो इकतीस हरे मूंग के दाने लेना। नहीं है घर में तो आप कहीं से जाकर ला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पर आपकी जो दाल रहेगी वो आ, आप इस उपाय में प्रयोग नहीं कर सकते हैं, वो दाने पूरे पूरे होने चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो दूसरी चीज़ हो गई इकतीस हरे मूंग के दाने। अब जो तीसरी चीज़ है दोस्तों वो है बेलपत्र। भगवान शिव जी की सबसे प्रिय वस्तु बेलपत्र। ये भी कितनी लेनी है? इकतीस ही लेनी है। कितने? थर्टी वन, है ना। तो इकतीस ही आप लोग बेलपत्र बढ़िया कहीं से तोड़ लाओ या तो कहीं से ख़रीद लो, है ना। और इकतीस बेलपत्र जो है आप लोग तैयार करके अपने पास में यहाँ पर रख लो। तो आप लोगों को क्या-क्या सामग्री रखनी है? इकतीस चावल के दाने, इकतीस हरे मूंग के दाने और इकतीस ही बेलपत्र। बेलपत्र में भी ये बात ध्यान रखना कि जो इकतीस बेलपत्र के जो पत्ते हैं उन वो, वो जो पत्ते रहेंगे ना वो टूटे हुए कटे पिटे नहीं होने चाहिए। भगवान शिव जी को जो भी चीज़ समर्पित करो बिल्कुल शुद्ध, बिल्कुल साफ, बिल्कुल मन से समर्पित करो, भगवान जल्दी प्रसन्न होते हैं, ठीक है। तो बेलपत्र का भी थोड़ा ध्यान रखना, कटे पिटे ना हो, या तो मतलब कि कोई भी ऐसी आपको जो है दिक्कत नहीं होनी चाहिए उन बेलपत्र के पत्तों में। और अगर आप लोगों के पास इकतीस बेलपत्र नहीं है तो इस स्थान पर आप एक और काम कर सकते हैं, वो भी काम हम आपको बताएंगे। उससे पहले अब हम आपको समझाते हैं कि ये उपाय आपको अब कैसे करना है। ये तीनों चीज़ें आपको आपने तैयार कर ली, इकतीस बेलपत्र, इकतीस हरे मूंग के दाने, इकतीस चावल के दाने, ठीक है। थोड़ा आगे पीछे हम बोल रहे हैं, आप समझ लेना। तो आपने ये तीनों चीज़ें तैयार करनी इकतीस मात्रा में। उसके बाद में आप सुबह सुबह जा रहे हो तो ऐसा तो है नहीं कि आप भगवान शिव जी की पूजा नहीं करोगे। एक लोटा जल अपने साथ में रख लेना, पूजन की थाली जो आप लेकर जाना चाहो, चंदन वगैरह भगवान शिव जी को चढ़ाना चाहो, अक्षत वगैरह अलग से रखना। ये पूजन की सामग्री, ये जो उपाय की सामग्री इकतीस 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 बताई है ये अलग रहेगी, और जो पूजन की आपकी सामग्री है सुबह सुबह जो रोज़ प्रतिदिन आप लोग जाते हैं मंदिर और पूजन करते हैं वो सामग्री अलग रखिएगा, ठीक है। तो बढ़िया लेकर पहुंचिएगा भगवान शिव जी के मंदिर में प्रातःकाल सुबह सुबह और स्नान करके शुद्ध होके नए वस्त्र पहनकर, ऐसा ना हो आप पिछले दिन के ही वस्त्र पहन लें, थोड़ा धुले हुए इस दिन विशेष रूप से आप वस्त्र पहन लेना या नए वस्त्र पहन लेना, ठीक है। कार्तिक के महीने की ये सोमवार की अष्टमी है, भूलना मत, बहुत बड़ा ये दिन है, ठीक है। तो करना क्या है वो वो हम आपको यहाँ पर बता देते हैं। आप भगवान शिव जी के मंदिर जैसे ही पहुँचे ना तो शिव जी की चौखट से ही ये उपाय शुरू हो जाएगा, इस बात का ध्यान रखिए। तो चौखट से कैसे ये उपाय शुरू होगा, देखो आप जो अपनी पूजन की थाली वगैरह सब तैयार करके लेकर आए हो ना, हो सके तो उसे थोड़ा वहीं पर पास में कहीं पर रख देना, क्योंकि इस उपाय को आपको भगवान शिव जी की चौखट से ही शुरू करना है, ठीक है। और चौखट जब आपके हाथ दोनों हाथों में सामान रहेगा तो आप फिर मतलब इस उपाय को कैसे अच्छे से कर पाओगे, तो इसलिए अपने पूजन के जो भी सामग्री है वो साइड में रख देना, ठीक है, थोड़ा थोड़ी देर के लिए। तो अब आपको करना क्या है, आपको अपने हाथ में इकतीस चावल के दाने, इकतीस हरे मूंग के दाने, इकतीस बेलपत्र अपने साथ में मात्र रखना है उपाय को करते समय, ठीक है। जब भगवान शिव जी की चौखट पर पहुंच जाओ तो ये तीनों वस्तुएं, तीनों सामग्री आपके हाथ में होनी चाहिए। सबसे पहले आपको क्या करना है कि भगवान शिव जी की जो चौखट होगी या जहाँ से आप लोग भगवान शिव जी के मंदिर के अंदर प्रवेश कर रहे हो, दो साइड होंगी चौखट की, एक इस एक राइट साइड और एक लेफ़्ट साइड। तो कोई सी भी साइड देख लेना, राइट देख लेना या लेफ़्ट देख लेना, उस स्थान पर आपको अपने इकतीस चावल के दाने निकालने हैं। कितने? थर्टी वन जो चावल के दाने हैं ना वो निकालने हैं। इकतीस चावल के दानों को निकालने के बाद अपनी मनोकामना को मन ही मन सोचकर या थोड़ा सा बोलकर भगवान शिव जी से निवेदन करके इन इकतीस चावल के दानों को एक साथ, एक एक करके नहीं, एक साथ जो है भगवान शिव जी की चौखट पर समर्पित कर देना है। बस बीचों बीच आपको चावल के दाने नहीं रखना है, किसी के पैरों में वो नहीं आने चाहिए। या तो लेफ़्ट साइड रख देना या तो राइट साइड रख देना, कोई दिक्कत नहीं है। बस आप इकतीस चावल के दाने को रखते समय अपनी मनोकामना भगवान शिव जी से ज़रूर बोली गई। ये वो मनोकामना है जो कि आपकी अगली सोमवार की अष्टमी आने तक पूर्ण हो जाएगी, इसलिए सोच समझकर एक ही मनोकामना बोलना, ठीक है। तो इकतीस चावल के दाने को समर्पित करते समय अपनी मनोकामना बोल देना। जैसे ही आप इकतीस चावल के दाने समर्पित कर दें, उसके बाद में आप भगवान शिव जी के मंदिर के अंदर प्रवेश करें। प्रवेश करने के बाद ऐसा ना हो सीधा आप भगवान शिव जी के पास में पहुंच जाएं, आपको आकर रुकना है नंदी बाबा के पास में, ठीक है। नंदी बाबा के पास में आकर रुकना, बैठ जाना हो सके या थोड़ा सा नीचे झुक जाना। उसके बाद में आपको क्या करना है, अब आपको निकालने हैं अपने इकतीस हरे मूंग के दाने जो आप घर से गिन कर लेकर आए हैं। ये सभी सामग्री घर से गिन कर तैयार करके लेकर आना है, मंदिर में आपको इसका कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो इकतीस हरे मूंग के दाने जो आप लेकर आए हो ना, अब आपको इनका क्या करना है कि इकतीस हरे मूंग के दाने को आपको भगवान नंदी बाबा को समर्पित करना है, जो भगवान शिव जी की शिवलिंग के सामने बैठे हुए होते हैं। अब ध्यान या आप पर यह बात देना है कि ये जो इकतीस हरे मूंग के दाने हैं, ये कहाँ पर समर्पित करना है। देखो, भगवान नंदी बाबा के दो पैर होते हैं और एक पैर हमेशा उठा हुआ होता है। तो उस उठे हुए पैर के पास, मतलब वैसे चार पैर होते हैं पर आगे के दो पैरों की हम बात कर रहे हैं, तो जो उठा हुआ एक पैर होता है ना, उस उठे हुए पैर के नीचे या उस उठे हुए पैर के पास में आपको यह इकतीस हरे मूंग के दाने समर्पित कर देने हैं, ठीक है। समर्पित करने के बाद भगवान से निवेदन कर लेना, नंदी बाबा से प्रार्थना कर लेना, जो भी आपकी मनोकामना हो उसके लिए। इकतीस हरे मूंग के दाने आपने समर्पित किए, उसके बाद में वहाँ से भी उठ जाना है। उठने के बाद सीधा आ जाना है आपको भगवान शिव जी की शिवलिंग के पास में। यहाँ पर आकर भी आप बैठ सकते हैं या थोड़ा झुक सकते हैं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आखिरी में आपके पास इकतीस हरे मूंग के दाने ही बचे हैं, मतलब जो इकतीस बेलपत्र हैं वो बची हुई हैं, ठीक है। तो उनको निकाल लेना है। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले आप भगवान शिव जी की शिवलिंग में ये देख लो कि माता अशोक सुंदरी जी, मतलब शिव जी की सबसे छोटी बेटी जी का स्थान कौन सा है, वो स्थान कहाँ पर होता है, ठीक है। तो वो स्थान हम आपको बताते हैं, माता अशोक सुंदरी जी का एक स्थान होता है जो कि जलाधारी के ऊपर होता है, जलाधारी के बिल्कुल बीचों बीच होता है, आगे की तरफ जहाँ से जल बहता हुआ जाता है नीचे करता है ना, तो जो जलाधारी के बिल्कुल बीचों बीच का जो हिस्सा है, जहाँ पर कहीं पर नाग देवता बने हुए होते हैं, कहीं पर लाइन होती है मोटी सी, कहीं पर ऐसा ही कुछ होता है, ठीक है। तो वो बीचों बीच बिल्कुल जो है माता अशोक सुंदरी जी का स्थान होगा। अब यह इकतीस बेलपत्र आपको वहीं पर बीचों बीच समर्पित करनी है, वो भी एक एक करके, ठीक है, चढ़ाते जाना है। और ध्यान रखना कि इन इकतीस बेलपत्र की डंडी का मुख किस तरफ हो, जहाँ से जल बहता हुआ जाता है और जलाधारी से नीचे गिरता है, उस तरफ डंडी का मुख होना चाहिए बेलपत्र की, ठीक है। तो हो सके तो इन बेलपत्र की बीच वाली बड़ी पत्ती पर आप चंदन भी लगा सकते हो, पीला चंदन नहीं हो कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे भी चढ़ा सकते हो। तो एक एक बेलपत्र उठाना, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलना और माता अशोक सुंदरी जी पर चढ़ा देना डंडी का मुख जलाधारी की तरफ करके। एक बेलपत्र चढ़ाई, दूसरी बेलपत्र चढ़ाई, तीसरी चढ़ाई, चौथी चढ़ाई, पांचवी चढ़ाई, इसी तरीके से पूरी इकतीस बेलपत्र यहाँ पर आप लोग एक एक करके चढ़ा देना। एक साथ नहीं चढ़ाना है, आप पंडित जी की वीडियो ध्यान से देखोगे तो उन्होंने बोला है कि आप लोग चढ़ाते जाना, ठीक है, एक एक करके, है ना। तो आप एक एक करके चढ़ाते जाओ। इकतीसवीं बेलपत्र हो तो उस पर हो सके तो चंदन वगैरह कुछ लगा देना, नहीं हो तो एक चावल का दाना ला सकते हो अपने साथ में, वो समर्पित करके जो है अपनी मनोकामना करके उस पर मतलब माता अशोक सुंदरी जी पर समर्पित कर देना। जैसे ही आपने इकतीस बेलपत्र भगवान शिव जी पर चढ़ा दी, उसके बाद में हाथ जोड़कर दो मिनट पाँच मिनट भगवान का ध्यान करना, उनसे निवेदन करना, आप अपनी जो भी आप एक मनोकामना के लिए मतलब यहाँ पर आए हुए हैं, इस उपाय को कर रहे हैं, वो मनोकामना अपनी बोलना और भगवान से निवेदन कर कर जो है आप अपनी अब पूजन कर सकते हो। आपने जो बाहर अपनी पूजन एक लोटा जल या जो पूजन सामग्री रखी हुई है ना, उसको उठाकर लाकर अब भगवान शिव जी पर आप जल चढ़ा सकते हो और भगवान शिव जी को जो भी आप चीज़ समर्पित करना चाहते हो वो कर सकते हो, ठीक है। पर उपाय, ये वाला जो उपाय है ना, ये पहले होगा, बाद में आप लोग अपनी पूजन यहाँ पर कर सकते हैं और कोई भी दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों ये वीडियो थोड़ी लंबी हुई है, वो इसका कारण ये है कि हमने आपको इस उपाय को अच्छे से समझाने की कोशिश करी है। इस वीडियो को अगर आपने अच्छे से देख लिया, समझ लिया, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। पर जब भी किसी को कोई दिक्कत हो, कोई प्रश्न हो, तो comment सेक्शन में जल्दी से पूछ लेना, उपाय को ज़रूर करना और अगली सोमवार की अष्टमी आने तक आपकी वह मनोकामना ज़रूर पूर्ण हो जाएगी। बाकी कोई भी समस्या आती है आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं। और हमारी एक वेबसाइट है भोलेनाथ भक्ति डॉट कॉम, जिस पर आपको पंडित जी द्वारा बताए गए सारे उपाय मिलेंगे। पंडित जी की कथाओं में जो भी विशेष जानकारियाँ होती हैं कुछ दिनों बाद वो भी आपको मिलना चालू हो जाएंगी और जो भी त्यौहार वगैरह जो भी विशेष चीज़ें आती हैं उनकी जानकारी भी आपको कुछ दिनों बाद मिलना शुरू हो जाएगी। तो आपको कभी भी कोई दिक्कत आती है भोलेनाथ भक्ति डॉट कॉम सर्च करना गूगल पर, आपको हमारी वेबसाइट दिख जाएगी। वहाँ पर सारी जानकारी आप लोग आराम से बैठकर पढ़ सकते हो और उपायों को भी पढ़ सकते हो। कोई भी दिक्कत आए वहाँ पर भी आप हमसे comment करके पूछ सकते हो। ओम नमः शिवाय, jaybholebaba, श्री शिवाय, नमस्तुभ्यम।